आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, आपका प्रश्न है, निम्न पदों को परिभाषित कीजिए। पहला, तंत्र तथा परिवेश। दूसरा, तंत्र की अवस्था। तीसरा, अवस्था फलन। तो चलिए इस प्रश्न को हल करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले हम लिखेंगे तंत्र और परिवेश के बारे में, ठीक है। तो तंत्र तथा परिवेश, परिवेश, ठीक है, तंत्र तथा परिवेश। तो तंत्र क्या होता है दोस्तों, सबसे पहले तंत्र को लिखते हैं, फिर परिवेश के बारे में समझते हैं। तो दोस्तों तंत्र तथा परिवेश, तो तंत्र क्या होता है, ब्रह्मांड का वह विशिष्ट भाग जो अध्ययन के अंतर्गत है, अर्थात ब्रह्मांड का वह भाग जिस पर दोस्तों हम अध्ययन कर रहे हैं, जिसके जिसके बारे में हम अध्ययन कर रहे हैं, ठीक है, उसे क्या कहते हैं दोस्तों, तथा जिसकी सीमा सुनिश्चित होती है, ठीक है, ब्रह्मांड का वह विशिष्ट भाग जिसके ऊपर हम अध्ययन कर रहे हैं और जिसकी एक निश्चित सीमा होती है, उसे हम क्या कहते हैं, तंत्र कहते हैं। और तंत्र के अतिरिक्त जो भी शेष ब्रह्मांड है, ठीक है, उसको क्या कहेंगे हम, तंत्र का परिवेश कहते हैं। उदाहरण के लिए दोस्तों एक मैं यहाँ पे चित्र बना रहा हूँ, जैसे ये क्या है, एक कोई पात्र है, ठीक है, अब इसमें क्या है, गैस के अणु उपस्थित हैं, ठीक है, गैस उपस्थित है, और यहाँ पे दोस्तों एक क्या है, ये पिस्टन है, ठीक है। तो हम क्या कर रहे हैं, हम अध्ययन कर रहे हैं कि ये जो गैस है, ठीक है, इसका ताप बहुत अधिक है, उच्च ताप है, और ये जो पिस्टन है ये क्या हो रहा है दोस्तों, ये स्थिर है, तो उच्च ताप पर है, और चूंकि ये जो पात्र है ये ये क्या है, ये जो पात्र है इसकी जित जो भी दीवारें हैं ये ऊष्मा का आदान प्रदान कर सकती हैं, अर्थात सुचालक पदार्थ की बनी है। तो यहाँ पे क्या होगा, ऊष्मा, ये जो गैस है चूंकि ये उच्च ताप पर हमने मान रखी है, इस पात्र में भरी हुई है, तो ये क्या करेगी, ऊष्मा को उत्सर्जित करेगी बाह्य परिवेश में, ठीक है, ऊष्मा को उत्सर्जन करेगी। तो दोस्तों हम यहाँ पे अध्ययन क्या कर रहे हैं, ये जो गैस है इसका तापमान कितना है, कितनी ऊष्मा ये बाहर जो है उत्सर्जित कर रही है, ये सभी बातें अध्ययन कर रहे हैं। तो हमारा अध्ययन किस चीज पे हो रहा है दोस्तों, ये जो पात्र है इसमें बंद जो भी गैस है इस पर हो रहा है, और पात्र की एक क्या है, एक निश्चित, यहाँ पे आप देख रहे हैं निश्चित सीमा है, और ये सीमा किससे क्या है दोस्तों, पात्र की दीवारें एक निश्चित सीमा बना रही हैं, ठीक है। तो ये जो पात्र है ये क्या हो गया, ये हो गया दोस्तों तंत्र। पात्र के अंदर गैस है और ये जो पात्र है पूरा ये हो गया तंत्र। और इसके अलावा जो बाह्य वातावरण है इसके चारों ओर क्या होगी, वायु होगी, ठीक है, वो क्या हो जाएगा, इसका परिवेश हो जाएगा तंत्र का, ठीक। और ये दोस्तों यहाँ पे तंत्र और परिवेश, और तंत्र की सीमाएँ क्या होती हैं दोस्तों? तंत्र की सीमाएँ काल्पनिक, तंत्र की सीमाएँ वास्तविक और काल्पनिक दोनों प्रकार की हो सकती हैं। अब यहाँ पे दोस्तों वास्तविक है तंत्र की सीमा, क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो बॉक्स मैंने ले रखा है, ये इसकी जो दीवार है ये क्या है? वास्तव में दीवार है, ठीक है, ये दिखाई देगी हमें, तो यहाँ पे वास्तविक सीमा है, ये तंत्र की जो सीमा है यहाँ पे वास्तविक है। अब अगर यहीं पे दोस्तों मैं क्या कर रहा हूँ, जैसे ये कोई भी द्रव है, ठीक है, द्रव मैंने ले लिया, अब कुछ इस प्रकार से दोस्तों यहाँ पे भिन्न श्यानता का दूसरा द्रव लिया, ठीक है, और जो दूसरा द्रव है वो क्या हो गया, ये गोले के रूप में यहाँ पे एकत्रित हो गया है। इसमें कुछ इस प्रकार से ऊष्मागतिकीय परिवर्तन हुए कि ये जो श्यानता है दोनों द्रवों की भिन्न भिन्न है, जिसकी वजह से ये जो गोल द्रव है भिन्न श्यानता का ये गोलीय रूप में एक गोल गेंद के जैसे हो गया है इस द्रव में। तो अब क्या होगा दोस्तों, यहाँ पे अब हम जो है तंत्र की जो सीमा है यहाँ पे वास्तविक नहीं होगी, अब हम अध्ययन करेंगे कि यहाँ पे ऊष्मागतिकी ऐसे क्या परिवर्तन हुए कि ये जो है आकार इसका गोले के रूप में हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे अब हमारा तंत्र क्या हो गया, ये जो गेंद है ये, ठीक है, अब चूंकि ये भी द्रव अब द्रवित अवस्था में है और यहाँ पे ये जो जल जो भी द्रव है जो कि कम श्यानता वाला ये भी क्या है, ये भी दोस्तों द्रव है। तो यहाँ पे जो सीमा ली गई है, ठीक है, सीमा क्या ली गई है, ये जो गे, गेंद का जो गोलाकार है, जितनी भी गोलाकार सीमा है गेंद की, ठीक है, परिधि गेंद की, इसे हमने क्या करा है, तंत्र की सीमा मान लिया है। तो ये क्या हो गई दोस्तों, यहाँ पे काल्पनिक सीमा हो, काल्पनिक सीमा हो गई या काल्पनिक दीवार कह सकते हैं हम, तंत्र की काल्पनिक दीवार। तो यहाँ पे तंत्र की जो दीवार है वो या तंत्र की जो भी सीमा है वो वास्तविक या वास्तविक या फिर काल्पनिक हो सकती है। ये दोस्तों हमारे ऊपर निर्भर करता है कि हम तंत्र को कहाँ पे मान रहे हैं अध्ययन के दौरान, ठीक है। तो ये हो गया तंत्र और उसका परिवेश। अब इसके बाद दोस्तों हम, हमें प्रश्न में क्या कह रहा है, तंत्र की अवस्था, ठीक है। हेलो, यहाँ पे दोस्तों क्या है, तंत्र की अवस्था को हम यहाँ पे समझा रहे हैं। तो किसी भी क्षण तंत्र की अवस्था उस क्षण तंत्र के ऊष्मागतिकीय चरों, ऊष्मागतिकीय चरों मतलब जो भी दोस्तों ऊष्मागतिकीय चर ऐसे, ऐसी भौतिक राशियां हैं जिनके मान जो है सदैव बदलते रहते हैं। तो किसी क्षण ऊष्मागतिकीय चरों जैसे ताप, दाब, आयतन आदि के मानों को व्यक्त करती है। उदाहरण के लिए दोस्तों यहाँ पे मैं इसको चित्र से समझा रहा हूँ, ठीक है। जैसे कि ये क्या है, एक मैं प्रक्रम दिखा रहा हूँ यहाँ पे, अवस्था ए, अवस्था बी, अवस्था सी, अवस्था डी, ठीक है। इसमें क्या है, अवस्था ए से अवस्था बी पर लेके गए, बी से सी पर लेके गए, सी से डी पर लेके गए प्रक्रम के दौरान, और डी से पुनः ए पर ले आए। तो ए, अवस्था ए क्या है दोस्तों, अवस्था ए यहाँ पे जो ए पर किसी क्षण जो है ताप, दाब तथा आयतन, इनके मानों को जो भी तंत्र में, तंत्र का ताप, दाब, आयतन है, अब ठीक है, उसको व्यक्त करेगी। इसी प्रकार अवस्था बी पर ताप, दाब, आयतन बदल गया होगा दोस्तों। प्रक्रम, एक प्रक्रम हुआ है जिससे कि हमने क्या करा, तंत्र को अवस्था ए से अवस्था बी पे ले गए। तो अब बी पर जाने पर ताप, दाब, आयतन इनमें कुछ ना कुछ बदलाव हुए होंगे। तो मैं मान लेता हूँ दाब P1 हो गया, आयतन B1 हो गया, तापमान नियत रहा। ठीक है, तो ये यहाँ पे आप देख रहे हैं अवस्था, तंत्र की अवस्था क्या व्यक्त कर रही है। जो भी ऊष्मागतिकी चर हैं किसी क्षण उनके मानों को व्यक्त करती है तंत्र की अवस्था। ठीक है, तो इसी प्रकार अब दोस्तों यहाँ पे जो तीसरा हमसे कह रहा है प्रश्न में परिभाषित करने के लिए अवस्था फलन। ठीक है, अवस्था फलन, तो अवस्था फलन क्या होते हैं? अवस्था फलन दोस्तों वे भौतिक राशियाँ हैं। तो अवस्था फलन क्या होते हैं दोस्तों? अवस्था फलन वे ऊष्मागतिकीय चर हैं जो कि जो कि निकाय की अवस्था परिवर्तन पर बदल जाते हैं, अर्थात अपने मान को बदलते हैं तथा अवस्था के ना बदलने पर इनके मान में कोई परिवर्तन नहीं होता है। उदाहरण के लिए जैसे आंतरिक ऊर्जा। अब ये जो यहाँ पे चित्र मैंने बनाया इसी से समझ लेते हैं। जैसे अवस्था ए पर आंतरिक ऊर्जा का मान यू यू है, ठीक है, आंतरिक ऊर्जा को यू से व्यक्त करते हैं, तो अवस्था ए पर आंतरिक ऊर्जा का मान यू है। जैसे हम अवस्था इसको प्रक्रम की सहायता से बी पर लेके गए निकाय को अवस्था बी में, तब इसका मान दोस्तों बदल जाएगा, यू डैश हो गया। क्यों? क्योंकि आप देख रहे हैं यहाँ पे अवस्था बदल गई। परंतु जब हम अन्य इस प्रकार जब पूरा प्रक्रम करते हैं दोस्तों, बी फिर बी से सी लेके जाएँगे, तब फिर पुनः अवस्था जो आंतरिक ऊर्जा है इसके मान में परिवर्तन होगा, क्योंकि यहाँ पे क्या हुआ है, अवस्था बदल गई है, बी से सी हो गई। फिर हम सी से डी लेके गए, अब दोस्तों पुनः जो है आंतरिक ऊर्जा के मान में कुछ ना कुछ परिवर्तन हुआ होगा। परंतु जब हम डी से ए लेके जाएँगे, ठीक है, निकाय को डी से ए पर लेकर जाएँगे ए अवस्था में, तब दोस्तों आंतरिक ऊर्जा का मान पुनः यू हो जाएगा, पुनः यू हो जाएगा, कोई भी इसके मान में बदलाव नहीं होगा। क्यों? क्योंकि प्र, प्रक्रम से पहले दोस्तों क्या थी आंतरिक ऊर्जा का मान, यू था, और जब पूरा प्रक्रम यहाँ से हो गया, पूरा ऊष्मागतिकी प्रक्रम हो गया, उसके बाद आप देख रहे हैं अवस्था में कोई परिवर्तन नहीं हुआ, अर्थात प्रारंभिक अवस्था भी ये थी और अंत जो प्रक्रम है उसका अंत कहाँ पे हो रहा है, ए पर ही हो रहा है। तो यहाँ पे अवस्था में कोई परिवर्तन नहीं हुआ, इसी वजह से आंतरिक ऊर्जा के मान में भी कोई परिवर्तन नहीं रहेगा होगा और इसका मान यू रहेगा। ठीक है, तो ये है अवस्था फलन। तो आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।